नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, क्या वाकई ही स्टीम की मदद यानी कि भाप और गरारे कोरोना से बचाव में असरदार है क्या? तो दोस्तों, कोरोना का खतरा दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है। इसकी चपेट में आने वालों की गिनती लगातार बढ़ रही है। कोरोना से बचने के लिए steam therapy और गरारे करने का क्रेज लोगों में बढ़ता जा रहा है। लोगों में ये विश्वास पैदा हो गई है कि तंदुरुस्त आदमी अगर कोरोना से बचना चाहता है तो रोजाना वे भाप या हर्ब स्टीम या गरारे करे। तो वही हम आपको बताएंगे इस धारणा की सच्चाई के बारे में कि वाकई स्टीम की मदद और गरारे कोरोना से बचाव में असरदार है क्या। तो दोस्तों, हमारे इस वीडियो को पूरा देखें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर करें। तो देखते हैं दोस्तों आगे पूरे वीडियो को। तो स्टीम लेने का क्रेज, इसमें कोई संदेह ही नहीं कि आपको किसी भी तरह से गले में कफ, सर्दी जुकाम, कॉमन फ्लू से बचना चाहते हैं तो भाप या हर्ब से स्टीम हर हर हाल में असरदार है। ये दवाई से ज़्यादा फ्लू में असरदार साबित होता है। सामान्य तौर पर सर्दी जुकाम होने पर डॉक्टर भाप लेने की सलाह देते हैं, क्योंकि भाप नाक और गले में जाकर म्यूकस, जिसे कफ कहते हैं, उसको पतला कहता है। इससे हमें सांस लेने में आसानी होती है और हम काफ़ी राहत महसूस करते हैं। जुकाम में सांस न ले पाना कारण हमारे शरीर में ऑक्सीजन उतनी मात्रा में घट जाती है और इस कारण शरीर में भारीपन और ऊर्जा की कमी होने लगती है। जबकि भाप लेने के बाद श्वास की नलियां खुल जाती है और ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में शरीर में जाने लगता है। हालांकि ये राहत कुछ देर तक ही मिलती है। अब आगे आयुर्वेद हब से स्टीम लेने से क्या होता है, तो डॉक्टर की इस सलाह को लोग कोरोना से बचाव में भी आजमा रहे। लोग हर्ब्स में स्टीम ले रहे। विक्स, लहसुन, टी ट्री ऑयल, अदरक, नीम की पत्तियां, संतरे और नींबू के छिलके जैसे हर्ब्स का इस्तेमाल कर रहे हैं और उसकी भाप ले रहे। हालांकि दोस्तों, ये सभी आयुर्वेदिक हर्ब्स एंटी माइक्रोबियल जरूर है, जिनकी वजह से लोगों का मानना है कि वायरस को मारने में असरकारक साबित हो सकते। बस दोस्तों, हम आपको बता दें कि लोगों की इस धारणा को W H O, World Health Organization और C D C, Centre for Disease Control and Prevention ने कोई पुष्टि नहीं की। पर दोस्तों, अगर हम भाप या आयुर्वेदिक हर्ब से स्टीम लेते हैं तो शायद हमारी जो भी कफ बनने की प्रोसेस या सर्दी जुकाम है उसमें कमी जरूर आ सकती है। दोस्तों, ये स्टीम आपको बहुत पंद्रह मिनट से ज़्यादा देर तक नहीं लेनी है, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से सात मिनट, वो भी थोड़ी दूरी से लेनी है। अगर आप ज़्यादा नज़दीक से लेंगे तो शायद आपकी स्किन भी जल सकती है। तो दोस्तों, आप भी कोरोना से बचने के लिए अगर ये अपनाते हैं तो इसकी कोई धारणा नहीं है, पर हम घर पे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, गरारे करने का क्रेज, गले की सर्दी और गले में खराश होने पर नमक का पानी, बीटाडीन, कोकोनट ऑयल गरारा करना हमेशा लाभदायक होता है। गरारे करने से गले में जो म्यूकस का या वायरस का मल्टीप्लिकेशन है वो जरूर दोस्तों कम हो जाएगा और साथ ही गला साफ भी हो जाएगा। तो दिन में आप शाम को सोने से पहले नमक का पानी, बीटाडीन या कोकोनट ऑयल से गरारा कर सकते। पर दोस्तों हम आपको बता दें कि अभी तक किसी भी अध्ययन में ये बात सामने नहीं आई है कि गरारा करने से कोरोना के संक्रमण को ठीक किया जा सकता है। गरारे करने से कोरोना का बचाव किया जाए, इस बात की पुष्टि ना ही डब्ल्यू एच ओ और सी डी सी ने की है। पर हम अपने गले को साफ रखने के लिए गरारा जरूर कर सकते। और इस माहौल में लोग गलतफहमी में ना रहे और ज़्यादा होने पर डॉक्टर को तुरंत ही तुरंत संपर्क करें। तो दोस्तों आपको आज का हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आपके विचार जरूर जरूर लिखें दोस्तों। धन्यवाद।